मरते हुए को जीवन दान दीजिए यही सची देश पक्ती और यही सचा राष्ट्र प्रेम है ना सरकार मेरी है ना रब मेरा है ना सरकार मेरी है ना रब मेरा है और ना ही ये बड़ा सा नाम मेरा है बस इतनी सी बात का गुरूर है मुझे कि मैं भारत की हूँ और ये भारत मेरा है और ये भारत मेरा है परंतु एक वेचारिक बीमारी हमाई समाज में मुझे नजर आती है कहा जाता है हम दुनिया के सबसे बड़े लोग तंत्र हैं जहां हिंदू पैदा होते हैं मुस्लिम सिक और इसाई भी पैदा होते हैं लेकिन बदकिस्मती है अभी इंसान पैदा नहीं होते और मेरे विचारों में ना हिंदू की जरुवत है ना मुसल्मान की जरुवत है राष्ट निर्मान के लिए केवला चेंसान की जरुवत है केवला चेंसान की जरुवत है जरा सोच कर देखिए यह पेड़ पौदे और शकाएं भी परिशान हो जाएं अगर परिंदे भी हिंदू और मुसल्मान हो जाएं एक शैक्षिंग बीमा पास आई आई टी आएम और नाई टी जैसे शिक्षण सनस्थान है तो वहीं दूसरी और इस्टेश के गरीबों को बेरुजगारी की जमाद में खड़ा करने के लिए उनके हाथ में सर्फ शिक्ष्ण अभ्यान का जुनजुना पकड़ा दिया जाता है और मैं बता दू इस श जा जाकर नारेल फोड़ फोड़ कर भगवान को रिश्वत लगाता रहेगा हमारे समाज का श्चिक्षित वर्गी बिल्ली के रास्ता काटने पर खड़े हो जाना अपने धर्म अपनी जाती को उंचा मानकर दूसरों के धर्म की अवेलना कटता रहेगा तब तक ना तो इस तेश में महिलाओं की पूजा नहीं उनकी इजदत की जाएगी राष्ट निमान तब संभव होगा जब जाती का तरक्षण नहीं बल्कि समाजी स्च्तिकर्ण भबात करेंगे राष्ट निमान तब संभव होगा जब स्वश्थ भ्यान में केवल सरकार नहीं बल्कि सड़क पर चलने वाला हर एक नागरिक हाथ बंटाएगा स्वच्छ भार्त स्वस्थ बाद को दिल से अपनाएगा असल माईने में हमारा राष्ट निमान तब संभव होगा जब एक गरीब बच्चा मध्यान भोजिन के नहीं बलकि या नर्चन के लिए सरकाई स्कूल की चौकर पर क तब तक संभव नहीं होगा जब तक एक नागरिक नैतिक रूप से सटीन चाहित्रिक रूप से ब्रष्ट मांसिक रूप से दिवालया धार्मी कुछ आंधा रानेतिक रूप से गंदा स्वैचिक मान मूलियों के आंकडों मैं जिन शिन पैपंद मै अखंद भारत को खंड करता रहेगा तब तक हमारा राश्ट्र निर्मान संभव नहीं होगा बड़ी बड़ी बात है नहीं छोटी-छोटी कोशिश है करनी होगी क्योंकि ठोकर हमें पहार से नहीं पथरों से लगा करती है I being an Indian I being a student I being a symbol daughter of this motherland feel proud to be an Indian और मैं सेल्यूट करना चाहूंगी सरत पर दिनदात हमाई रक्षा के लिए खड़े हर उस जवान को इस तेश की पुलिस प्रिशासन और किसान को और इस तेश के हर उस व्यक्ति को जो अपना काम पुरी मांदारी पुरी महनत और पुरी लगन से करते हैं जिनके हमारे देश की जिम्मेदारी नहीं है हमें आगे ले जाने की हमारी जिम्मेदारी है अपने देश को आगे ले जाने की अपने रश्ट को आगे ले जाने की अपने वतन को आगे ले जाने की तो अंत मैं मैं बस यही कहना चाहूंगी मेरा हिंदुस्तान महान था महान है महान रहेगा मेरा हिंदुस्ताण महान था महान है महान रहेगा होगा होंसला सब के दिलों में बुलंद तो एक दिन पाकिस्तान भी जैहिंद कहेगा पाकिस्तान ही क्यूं सारा जहान जैहिंद कहेगा क्यूंकि क्यूंकि सारे जहां से अच्छा हिंदो सिता हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदो सिता हमारा हम बुल बुले हैं इसकी ये गुलिस्तान हमारा य है हिंद बंदे मातरम